हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel FiLmY ReAcTiON में। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। मैं बिल्कुल अच्छी हूँ आप लोगों की दुआ से। तो दोस्तों आज जिस video का मैं reaction लेके आई हूँ वो है खान सर की video, और जो टॉपिक है वो बहुत दिलचस्प टॉपिक है। टॉपिक का नाम है Liver को सुरक्षित रखना है तो आज ही यह काम करना बंद कर दो। मतलब आप लोगों को पता है कि Liver हमारी बॉडी में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो अगर हमें उसको सुरक्षित रखना है तो पता नहीं कौन-कौन से काम है जो हमें बंद करने पड़ेंगे, जो कि हमें खान सर बताएंगे। तो हम जानेंगे ये बातें और फिर ऑब्वियसली बंद कर देंगे, क्योंकि हमें Liver को सुरक्षित रखना ही रखना है, है ना, सबको ही रखना होगा। तो इस video को पूरा देखें, ज्ञान बटोरें और अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करें। तो चलिए हम ये video स्टार्ट करते हैं, एंजॉय करते हैं, इसके बाद इसके बारे में बात करेंगे।
का Liver. Liver को हिंदी में यकृत कहते हैं। Liver को हिंदी में क्या कहते हैं? यकृत कहेंगे, यकृत, यकृत कहेंगे। उर्दू में
ओ my God, जिगर, उर्दू वर्ड है ये,
जिगर। क्या कहेंगे? जिगर। नहीं समझा? सुनो, तुम जिगर का टुकड़ा हो, माने Liver का टुकड़ा हो। हाँ, किडनी को गुर्दा, किडनी को क्या कहते हैं?
गुर्दा,
गुर्दा, गुर्दा कहते हैं। तो Liver या जिगर। तो देखो, अगर कोई कहे जिगर का टुकड़ा तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, Liver दोबारा बन हो जाता है। इतना छोटा अगर Liver काट दीजिएगा ना तो फिर बना लेगा अपना, बहुत तेजी से क्या करता है, बना लेता है। आपको बताए भी थे, कोई चाकू मारे तो किधर बोलना है, भाग जाना है।
Liver में मारते।
हालांकि दाहिने साइड में मार दिया तो कोई दिक्कत नहीं है, बगल कोई दिक्कत नहीं है, बचेगा तुम।
<laughs>
और वैसे भी जिस, जिस सब्जी से सब्जी काटा जाता है वो चमड़ा में घुसबे नहीं करेगा, टूट जाएगा अपने यहाँ पे। आदमी मारने वाला चाकू बहुत मजबूत होता है, उसके शार्प से मतलब नहीं है, बेट मजबूत होना चाहिए। उसके साइड साइड में जो बकरी उकरी काटता है सब देखते हैं, उसके चकुआ के साइड साइड में लोहा का बेट दिया रहता है मजबूत। हाई कौन जी प्याज काटे वाला से चमड़ी काट देंगे, मुड़ जाएगा वहां पे।
ओ समझ आ गया।
नहीं समझ में आया? देखो, कब-, कभी भी कोई आपको लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर कोई छोटा हथियार से मार करे तो दूर भागिए, चाकू ये सब से। अब बड़ा हथियार से मारे तो पास आ जाइए। अब मार दिया अगर ससुरा मार दिया, पकड़ के धके गर्दन, अरे जाइए रहे हैं भाई, जा रहे हैं, अब चलिए, अब चलते हैं साथ में। नहीं समझ में आया? Offensive is better than defensive. Liver कब डेड हो जाता है तो Liver पढ़ना चालू करते हैं। शरीर के अंदर सबसे बड़ा अंग Liver है, शरीर के अंदर सबसे बड़ा अंग Liver है। सर, सब लिखा हुआ है, आप टेंशन नहीं लीजिए, सब लिखा हुआ है। ये सबको पढ़ाते हैं तो भरोसे नहीं होता, अरे लिखल हो कि ना हो।
शरीर के अंदर सबसे बड़ा अंग Liver, और शरीर का सबसे बड़ा अंग त्वचा। शरीर में, शरीर का, हाँ त्वचा, शरीर का सबसे बड़ा अंग त्वचा।
Liver, त्वचा।
अभी हो गया Liver. Liver में स्वतः निर्माण की क्षमता होती है। Liver अपने क्षतिग्रस्त कोशिकाओं को सही कर देता है। Liver में एक विशेष प्रकार की कोशिका पाई जाती है जिसे कूफर सेल कहते हैं। क्या कहेंगे? कूफर सेल। क्या कहेंगे? कूफर सेल। ये कूफर सेल जो होते हैं ये जहर को मार देते हैं। किसको मार देंगे? जहर। तो छोटा मोटा जहर खाएँगे ना तो मार डालेंगे सर यहाँ पे। कोई छोटा मोटा जहर खाएँगे तो मार डालेगा, कूफर सेल मार देगा यहाँ पे। लेकिन क्या होगा कि यदि कोई ऐसा जहर खाएँ जो कूफर सेल से भी ज्यादा खतरनाक हो तो फिर कूफर सेल मर जाएगा। अब मर जाएगा फिर Liver फेल हो जाएगा, उसके बाद पूरे जहर शरीर में फैल जाएगा। इसलिए किसी व्यक्ति को जहर दे के मारा गया है या नहीं, इसकी जांच करने के लिए उसका पोस्टमार्टम करके उसका Liver निकाला जाता है। और Liver में माइक्रोस्कोप और अपने जो डॉक्टर की प्रणाली होगी, जो टेक्नोलॉजी होगी, उससे कूफर सेल चेक किया जाता है कि कूफर सेल डेड है या नहीं है। अगर कूफर सेल डेड हो जाता है तो कह दिया जाता है कि इसे जहर देके मारा गया है। इसका मतलब अगर बहुत ज्यादा शराब पीजिएगा तो कूफर सेल डैमेज होते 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 एक समय आएगा डैमेज हो जाएगा, और बहुत ज्यादा शराब पीने से Liver डैमेज हो जाता है।
अच्छा। डेड हो जाता है।
Liver क्या हो जाएगा? डैमेज हो जाएगा। किसी को जहर देके मारेंगे तो क्या डैमेज हो जाएगा? Liver डैमेज हो जाएगा। Liver को ना हेपेटिक कहते हैं, टेक्निकल भाषा में क्या कहते हैं?
हेपेटिक।
हेपेटिक। जब Liver को हेपेटिक हो जाता है और ये कंट्रोल से बाहर हो जाता है तो हेपेटाइटिस नाम का बीमारी हो जाता है। तो Liver डैमेज किसमें होता है?
अच्छा।
हेपेटाइटिस नाम की बीमारी, क्योंकि Liver को ही क्या कहते हैं? हेपेटिक कहते हैं। Liver जो होता है ये फ्री काम करना चाहिए, लेकिन हम लोग क्या करते हैं, बहुत ज्यादा खाना पीना खाते हैं तो फैट जमा हो जाएगा और Liver के ऊपर क्या जमा हो जाएगा? चर्बी। Liver के ऊपर क्या जमा हो जाएगा? चर्बी। Liver के ऊपर चर्बी, व्हाइट व्हाइट क्या जमा हो जाएगा? चर्बी। Liver के ऊपर चर्बी जमा हो जाएगा। अब Liver काम ही नहीं करेगा अच्छा से, तो कहा जाएगा चर्बिया Liver हो गया है। क्या हो गया? चर्बिया। तो चर्बिया को अंग्रेजी में कहते हैं फैटी Liver, हिंदी में चर्बिया गया है ज्यादा तो नहीं कहते हैं ढेर चर्बिया गया, अरे तुम तो मतलब क्या हो गया है?
अच्छा।
फैटी Liver हो गया, चर्बिया गया है ढेर, आज तो तोरा चर्बी टकरा दे तो <laughs> तो चर्बिया गया।
Fatty liver,
तो Liver क्या होता है? बहुत ज्यादा क्या हो जाता है? फैट हो जाता है। और यह इतना बड़ा दिक्कत करता है कि ये Liver जो होता है सबसे बड़ा अंग है, इस वजह से डोमिनेटिंग नेचर का होता है, डोमिनेट कर देता है, बात बोलता है, धमका देता है, सुन। Liver के बगल में आपको पता है पेंक्रियाज होता है। क्या होता है?
पैनक्रियाज,
पेंक्रियाज आपको पढ़ा दिए हैं पेंक्रियाज। Liver के देखिए दाहिने साइड Liver और बाएं साइड पेंक्रियाज।
liver,
हमारे पेंक्रियाज में इतना इंसुलिन होता है कि 100 साल तक हमें जिंदा रख सकता है, 100 साल तक, यानी हम सब 100 साल तक का इंसुलिन लेकर आए हैं। लेकिन Liver के ऊपर जब फैट जमा होगा ना, फैट, तो इस फैट को काटने का काम या तो पित्त करेगा या तो इंसुलिन करेगा।
तो ये Liver जो है ना, धमका देता है कि इसको पैंक्रियाज को।
पैनक्रियाज को।
कहता है कि इंसुलिन दे इंसुलिन दे दे इधर। तो पैंक्रियाज कहता है ना, सौ साल ज़िंदा रखना है इसको, सब तुम्ही को दे देंगे तो इसको घट न जाएगा।
अच्छा।
कहता है, बाहर में जाएगा, मरने दो। एकरा जब अपन चिंते नहीं है, मार तेल मसाला खाए जा रहा है, अब फैटी Liver हो रहा है तो फैटी Liver शुरुआत में आपको लगेगा फैटी Liver, और धमकाएगा वो किसको? पैंक्रियाज, और उससे धीरे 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 सारा इंसुलिन खींच लेगा।
पैनक्रियाज को।
तो जो इंसुलिन 100 साल तक चलना चाहिए 40 साल में खत्म हो जाता है। उसके बाद कहेंगे शुगर हो गया, पैंक्रियाज में दिक्कत।
हाँ।
बबुआ, जिस साल जब आप 35 25 से 35 साल के एज में रहिएगा, फैटी Liver मत होने दीजिएगा, फैट जमा होने मत दीजिएगा। अगर नहीं जमा होने दिए फैटी Liver, Liver डिस्टर्ब नहीं है तो बहुत माना है कि आपको शुगर नहीं होगा। लेकिन इस एज में, अभी आप लोग का एज ठीक है, 25 से कम है आप लोग, तो 25 से कम वाले में आप में कोई 25 से हेलो है? अरे हेला होगा कोई कोई, हाँ हाँ चलिए आप लोग यहाँ पर सब लोग का कितना होगा आप लोग में? खूब से खूब पच्चीस अट्ठाईस यही होगा? नहीं, कितना है? सत्ताईस। <laughs> आगे बढ़े तो Liver को डैमेज होने से बचाना है। Liver में कौन सा सेल पाया जाएगा? कूपर सेल। कौन सेल? कूपर। जहर दे के मारेंगे तो Liver सबसे पहले आता है फ़र्स्ट लाइन ऑफ़ डिफेंस में। फ़र्स्ट लाइन ऑफ़ डिफेंस में कौन आता है? Liver.
Liver.
और तुरंत Liver क्या करता है? बचा लेता है। Liver क्या कर लेगा? बचा लेगा। समझ में आया? आगे बढ़े।
Yes sir.
Liver का टेक्निकल नाम हेपेटिक।
Hepatic.
Liver का टेक्निकल नाम हेपेटिक, हेपेटिक होता है। और अगर डिस्टर्ब हो गया तो क्या हो जाएगा?
Hepatitis.
हेपेटाइटिस बीमारी हो जाएगी, बहुत डेंजरस हो जाता है। हेपेटाइटिस के कई स्टेज होते हैं, फिर एक लंबे स्टेज के बाद हेपेटाइटिस ठीक नहीं होता है। पित्त का निर्माण कौन करेगा?
Pancreas.
फाइब्रिनोजेन का निर्माण Liver, प्रोथ्रोम्बिन का निर्माण Liver, हेपेरिन का निर्माण Liver, बिलिरुबिन का निर्माण Liver. ये बहुत सारी चीजों का निर्माण कौन करता है? Liver. पित्त वगैरह Liver. Liver बहुत बड़ा अंग है।
पित्त भी Liver करता है।
Liver अगर थोड़ा सा ही बच गया, काट के निकाल देंगे तो फिर क्या हो जाएगा? दोबारा बन जाएगा। Liver दोबारा बन सकता है। लेकिन देखिए, जानवर जो होते हैं सब ना, तो उसके दो ही जगह बीमारी होती है, या तो उसके अंगों में होगी या तो उसके ब्लड में होगी। यही रीजन है कि आप देखिएगा, कोई जीव अगर मर गया है तो लोग नहीं खाते हैं, और खुद मार के खाएगा।
हाँ।
आप गौर कीजिएगा ना, मर गया तो नहीं खाएँगे लोग, अपने से मार के क्या करेगा? खाएगा। क्योंकि ब्लड अगर अंदर रह गया ना तो बीमारी की जड़ है। इसलिए आपके शरीर में कौन सी बीमारी है यह ब्लडे से पता चल जाता है, ब्लड से।
अच्छा।
और नहीं तो आपके किसी ना किसी अंग में बीमारी होगा, किडनी होगा, Liver होगा, फेफड़ा होगा, किसी में। तो जानवर का जो लोग चिकन मटन खाते हैं ना, तो उसके अंगों को बड़ा शौक से खाते हैं, कलेजी, फेफड़ा, किडनी, Liver बड़ी शौक से खाते हैं। <laughs> ये सोच रहा या तो बीमारी ब्लड में था तो काट के तो ब्लड वहाँ निकाल दिए हैं। आई जन शौक से खा रहे हैं, इत्तेफाक से अगर उसमें कोई बीमारी निकला,
खत्म।
समझ में आ रहा है? लेकिन लोग ओकरे बड़ी शौक से खाता है। नहीं समझ में आया? तो खाओ शौक से खाओ यहाँ पे। और वो काटने, कभी भी ना ऐसा नहीं, मरा हुआ नहीं खाना चाहिए। ब्लड क्या हो जाता है? अंदर रह जाता है। बाकी एगो नया डिज़ाइन का निकला है, सो एक के बार में सर काटो कि आधा सर काटो। भाई तुमको बस ध्यान ये रखना है कि बीमारी नहीं होना चाहिए। चाहे जैसे भी हो, पूरा फुल ब्लड निकाल के रखना चाहिए आप। समझ में आया कि नहीं आ गया? किसी को दिक्कत?
तो जी बहुत अच्छे तरीके से खान सर ने समझाया हमें Liver Liver मतलब बहुत इंपॉर्टेंट होता है और वो सबसे बड़ा होता है और वो सबको नीचे दिखा के रखता है कि भाई नहीं मैं ही सबसे बड़ा हूँ। और जैसे पैनक्रियाज है उसके पास इंसुलिन है, वो हमें सौ साल ज़िंदा रख सकता है। लेकिन अगर हम फालतू की चीज़ें खाते हैं ना, हमारा फैटी Liver हो जाता है, तेल वेल मसाला वसाला, तो इंसुलिन ले लेते हैं वो पैनक्रियाज को डरा डरा के। उसको ये है ना कि भाई मेरे को तो अपना काम करना है तो मैं अपना काम करे जाऊंगा, अब ये जिए या ना जिए या इंसुलिन जल्दी ख़त्म हो जाए उससे मुझे क्या। वही है ना, कुछ तो हमारा भी बनता है ना, हमारी बॉडी है तो हमें भी ख्याल रखना चाहिए, लेकिन हम नहीं ख्याल रख रहे तो Liver हमारा <laughs> ख्याल क्यों रखेगा। तो जी इसी की वजह से फिर हमारी जो एज होती है वो भी कम हो जाती है। वही इंसुलिन अगर हमारा ख़त्म हो गया तो फिर हम कैसे आगे जिएंगे, नहीं जी सकते ना। और हमें वैसे तो नॉन वेजिटेरियन खाना ही नहीं चाहिए, नॉन वेज नहीं खाना चाहिए, क्योंकि वही है ना कि उसके अंदर क्या बीमारी है हमें नहीं पता। और ये बात बिल्कुल सही है, मैंने भी सुना है कि लोग क्या कलेजी वगैरह खाते हैं, लेकिन अगर उस कलेजी में ही कोई बीमारी हो तो आप क्या करोगे, तो नहीं खाना चाहिए ना। और नेचर ने इतनी सारी चीज़ें दी हैं खाने के लिए, वो खा लेनी चाहिए। कुछ लोग ये भी बोलते हैं और कुछ लोग बोल लेंगे कि एक साइकिल होता है कि है ना, ये इसको खाएगा, वो इसको खाएगा, ये इसको खाएगा, ये इसको खाएगा, प्रॉपर एक साइकिल होती है। तो ठीक है, साइकिल होती है तो इसका मतलब ये तो नहीं ना कि आप उसको खा खा के ही साइकिल को ठीक रखोगे, वो तो नेचुरली भी मर भी जाएंगे ना यार। ऐसा नहीं होता कि भी इस धरती पे आए हैं तो वो बहुत आबादी हो जाएगी अगर हम एक दूसरे को नहीं खाएंगे, है ना। तो ऐसा नहीं होता यार, आप लोगों को अपना ख्याल रखना चाहिए, वेजिटेरियन रहो, बहुत अच्छा है, बहुत चीज़ें हैं खाने के लिए। जो वेजिटेरियन है क्या उनके पास पावर नहीं होती? बहुत पावर होती है ना उनके पास। तो वैसे तो मैं तो यही कहना चाहूँगी कि अवॉइड ही करना चाहिए, लेकिन अगर आप खा रहे हो तो ध्यान रखें कि उसमें कोई बीमारी ना हो। चेक करके तो खाने से रहे कि आप पहले उसको काटोगे फिर डॉक्टर के पास लेके जाओगे फिर चेक कराओगे फिर खाओगे, ऐसा तो हो नहीं सकता। लेकिन आप लोग अपना ख्याल रखें। तो बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छे से समझ भी आया कि वो खुद ब खुद ठीक भी हो जाता है Liver, अगर हम उसका थोड़ा सा पार्ट काट देते हैं तो वो ठीक हो जाता है। तो मुझे नहीं पता था इतना सारी चीज़ें, आप लोगों को पता था नहीं पता था, प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसी के साथ मैं इस video को यहीं पे करती हूँ ख़त्म। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Tata bye bye.